Assalamu alaikum students and viewers. I hope that you are fine. Today I will solve the important exercise of unit 4.1 The Great Visionaries. I will solve 1, 2, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh and eighth exercise of unit 4.1. ठीक है ना class new book of class ninth okay ये ये न्यू बुक है Class 9th की और मैंने एक्सप्लेन किया था unit 4.1 The Great Visionaries जिसमें चार कैरेक्टर्स थे फ़रहीन लुबना हुमा और ताहिरा को टीचर्स ने समर वेकेशन में वर्क असाइन किया था। वो ईमेल के इनफॉर्मल ईमेल के थ्रू कायद अज़म एंड अलामा इकबाल के बारे में लिखा था उन्होंने, ठीक है? उनकी जो एक्सरसाइज है वो मैं सॉल्व करके बताऊंगा आप लोगों को। टेक्स्ट पढ़ाए, ये एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे हम लोग this one great visionaries की, ठीक है? <clears throat> ये वाली ये पढ़ा था हम लोगों ने। अच्छा आए तो एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। ये एक्सरसाइज नंबर वन है। अच्छा नंबर वन एक्सरसाइज जो है <clears throat> ये करनी है फिल। ये बच्चों की एक्सरसाइज मतलब स्टूडेंट से एक्सरसाइज करवानी है, टीचर को फोर्स करें कि स्टूडेंट से ये बच्चा क्या जानता है ये कायद आज़म के बारे में यहाँ लिखे। उसके अलावा बच्चा अलामा इकबाल के बारे में क्या जानता है ख़ुद, ये पढ़ने से पहले टीचर करवाएं बच्चों से। ये दोनों कॉलम जो है पढ़ने से पहले फिल करवाएं बच्चों से कि भाई कायद आज़म के बारे में क्या जानते हो यहाँ लिखो, अलामा इकबाल के बारे में क्या जानते हो यहाँ लिखो। और ये जो एक्सरसाइज है एक्सरसाइज नंबर वन ये सॉल्व करनी है। ये जो पढ़ दिया चैप्टर आप लोगों ने, उसके बाद आप लोगों को क्या पता चला अलामा इकबाल और कायद आज़म के बारे में, ठीक है? तो ये एक्सरसाइज है ये वाली, ये बच्चों से खुद करवाएं तो बेहतर है, ठीक है ना? इसलिए मैंने सॉल्व नहीं करके बताई आप लोगों को ये वाली एक्सरसाइज नंबर वन, ठीक है ना? ये टीचर स्टूडेंट से करवाएं तो पता चले कि स्टूडेंट्स के माइंड में क्या चल रहा है कायद आज़म एंड अलामा इकबाल के बारे में, ठीक है? अच्छा ये एक्सरसाइज नंबर टू है जो मैं अभी सॉल्व करके बताऊंगा। ये exercise, read the text and find out the names of the students who collected information on the following topics, write the answers in your notebook. Text पढ़ो और उन ये जो स्टेटमेंट दी गई है A number two A B one C D E F one two three four five six, ये किसने कही है या इसकी इंफॉर्मेशन जो है ये इनके बारे में इंफॉर्मेशन किसने कलेक्ट की है। चार कैरेक्टर है, याद रखिएगा, दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ, फ़रहीन, लुबना, हुमा, ताहिरा। कायद आज़म की कलेक्शन हुमा और ताहिरा और हुमा कर रहे थे, लेकिन बीच बीच में एडवाइस दे रहे हैं, फ़रहीन और ताहिरा ने एडवाइस दी है, ठीक है ना? और बाकी अलामा इकबाल की फ़रहीन एंड लुबना कर रही थी, ठीक है? तो ये आप लोग पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा कि किसने कलेक्ट की है टेक्स्ट की।
तो personality and achievements of the Quaid किसने की थी? ताहिरा ने की थी। <clears throat> कायद आज़म की पर्सनालिटी और अचीवमेंट ताहिरा ने इंफॉर्मेशन दी थी, ठीक है ना। Political acumen and contribution of Allama Iqbal Farheen ने दी थी। नंबर टू पे फरहीन है। ये नोट कॉपी में करना है, मैंने ऐसे लिखा है यहाँ पे बुक में, लेकिन नोट कॉपी में करना है, ठीक है, नोटबुक में। अच्छा, नहीं, मैंने अपनी बुक परचेज़ की है भाई, स्कूल की बुक अब मैं नहीं, उनसे स्कूल की बुक थी इसलिए पेंसिल से मैंने अपनी बुक परचेज़ की है, अब पेन से लिख रहा हूँ मैं इसलिए। The Quaid's aspiration of the Muslims for the और फॉर the Muslims, ये हुम्मा ने कलेक्ट की है, कायद की जो एस्पायरेशन थी मुस्लिम की। अच्छा, ये मैंने याद रखिएगा, मैंने स्टार दिया है, इसका मतलब ये है कि ये कायद आज़म की एस्पायरेशन फॉर the Muslims नहीं है, पाकिस्तान लिखा गया है, मुसलमानों के लिए नहीं, पाकिस्तान के बारे में उनकी एस्पायरेशंस क्या थी। कुछ कुछ गलतियां बुक वालों ने की हैं, याद रखिएगा, मैं आगे आपको दिखाऊंगा बुक वालों की जो गलतियां हैं इसकी सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड वालों की, मैं दिखाता जाऊंगा। तो ये सिंध सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड वाले कहेंगे भाई नहीं, ये हमने ऐसे ही दिया था ताकि बच्चा को थोड़ा कंफ्यूज हो जाए, ये स्टेटमेंट नहीं है, किसी की भी नहीं है, तो बच्चा लिखता नहीं किसी की भी नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है, उन्होंने स्टेटमेंट दी है पाकिस्तान के बारे में, अब वो गलती को खुद को सुधारने के पीछे पड़े रहेंगे। अच्छा, number D, Allama Iqbal aspirations for the Muslims Tahira, ये ताहिरा ने कलेक्ट की, ताहिरा सजेस्ट कर रही थी हुमा, सॉरी हुमा ना, लुबना एंड फरहीन को, ठीक है, ये फरहीन एंड लुबना का टॉपिक था, लेकिन ताहिरा ने एडवाइस दी थी। अच्छा, personality and achievement of Allama Iqbal, ये लुबना ने लिखी है, अचीवमेंट एंड पर्सनालिटी अल्लामा इकबाल की लुबना ने कलेक्ट की है। अब टेक्स्ट को इनफॉर्मल ईमेल देखोगे तो यही होंगे, ठीक है ना। तो कायद आज़म पॉलिटिकल एक्यूमेन एंड कंट्रीब्यूशन वो भी ताहिरा ने लिखी है, ठीक है। तो ये मैंने बताया है, ए ताहिरा ने लिखी है personality and achievement of Quaid Azam, B political acumen and contribution of Allama Iqbal Farheen ने लिखी है, C Quaid aspirations for the Muslim Huma ने लिखी है या पाकिस्तान हुमा ने लिखी है। अच्छा, and D Allama Iqbal से एस्पायरेशंस फॉर the Muslims Tahira ने लिखी है, E personality and achievements of Allama Iqbal Lubna ने लिखी है, Quaid Azam F the Quaid political acumen and contribution Tahira ने लिखी है। अच्छा, ये मैंने सॉल्व कर, सॉल्व भी किया है, ये देखें, personality and achievement of the Quaid Tahira, answer में मैंने लिखो, देखो लिखो देख कैसे लिखा है, Tahira collected information about the personality and achievement of the Quaid, ठीक है। अच्छा, पोलिक नंबर बी जो है political acumen and contribution of Allama Iqbal, <clears throat> मैंने लिखा है Farheen, this one, Farheen collected information about the political acumen and contribution of the Iqbal. Farheen ने कलेक्ट की थी सियासी तेज़ फहमी और कंट्रीब्यूशन अल्लामा इकबाल की जो है सियासत के बारे में। अच्छा, number C <clears throat> the Quaid aspiration for the Muslims Pakistan, ये मुस्लिम्स मैंने पाकिस्तान, हालांकि है पाकिस्तान लेकिन उन्होंने मुस्लिम लिखा है, ठीक है। <clears throat> Huma, Collected information about the Quaid's aspiration for the Muslims of Pakistan. Allama Iqbal aspiration for the Muslims ये लिखा है डी ताहिरा ने कलेक्ट की, उनको सजेस्ट कर रही थी information about Allama Iqbal's aspiration for the Muslims. Personality and achievement of E of Allama Iqbal, ये ई है लुबना, ठीक है। Lubna collected information about personality and achievement of the of the Allama Iqbal या of Allama Iqbal. The Quaid's, the Quaid's political acumen and contribution, ये भी ताहिरा ने कलेक्ट की है। Tahira collected information about the Quaid's political acumen and contribution, ठीक है ना। ये नंबर दो एक्सरसाइज थी, मैंने सॉल्व करके आप लोगों को बता दी, ये वन एक्सरसाइज, ठीक है, सॉरी this one exercise ये मैंने सॉल्व करके बता दी। अच्छा, नंबर थर्ड एक्सरसाइज है वर्ड्स मीनिंग। ये देखें, <coughs> ये वर्ड्स मीन डायनामिक से स्टार्ट है और क्विज तक 24 वर्ड्स मीनिंग है। वर्ड्स हैं, उनकी मीनिंग सर्च करनी है। टेक्स्ट में आप लोग अंडरलाइन पेंसिल से कर लीजिएगा खुद, बाकी मैंने मीनिंग इसकी लिखी है, वर्ड्स की मीनिंग। अच्छा, इस, इस ये वर्ड्स मीनिंग आप लोग यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं, लास्ट की बुक के लास्ट में ग्लासरी दी गई है, ठीक है ना, ये वाली ग्लासरी दी गई है। इनमें से बहुत सारे पेजेस हैं, ये तो मैंने एक पेज का निकाला है, यहाँ से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, वर्ड्स मीनिंग। तो ये मैंने वर्ड्स मीनिंग जो है ये दी गई है, मैंने इसकी वर्ड्स की मीनिंग बनाई है, ये देखें। मैं सिर्फ इंग्लिश में पढ़ूंगा और उनकी उर्दू, इंग्लिश लेकिन उर्दू में मीनिंग बताऊंगा। डायनामिक मीन मुतहरिक, नंबर फर्स्ट वर्ड है डायनामिक, यहाँ से स्टार्ट है। डायनामिक मुतहरिक, इसकी इंग्लिश मीनिंग होगी having a lot of energy, ज़्यादा एनर्जी होना। स्टेडफास्टनेस मीन मुस्तकिल मिजाजी या साबित कदमी, दूसरा वर्ड है। इसकी इंग्लिश होगी firmly staying on one path, ठीक है। अच्छा, गाइडिंग प्रिंसिपल में रहनुमाई वाले उसूल, नंबर थर्ड वर्ड, इसकी इंग्लिश होगी rules that set the direction one takes, ठीक है। ये इंग्लिश आप लोग समझ लीजिएगा, मैं सिर्फ उर्दू बता रहा हूँ आप लोगों को। अनपैरेलल्ड मीन जिनका कोई मिसाल ना हो, ऐसी कामयाबी जिनका कोई दुनिया में मिसाल ना हो, अनोखी कामयाबी, द बेस्ट ऑफ ऑल, सबसे बेहतरीन। अनडिज़ायर्ड मीन <coughs> ना कब काबिल कबूल, अनएक्सेप्टेबल, ठीक है, नंबर फाइव का। नंबर सिक्स एक्यूमेन, तेज़ फहमी, जो दिमाग की तेज़ फहमी, फुर्तीलापन। Understand things quickly and clearly, ठीक है, सिक्स का। नंबर सेकंड प्रोपोनेंट्स, किसी की मदद करना, किसी की वकालत करना, किसी के सबब में किसी की हेल्प करना, a person who supports a cause, ठीक है। अच्छा, नंबर पोलराइजेशन, मतलब दो हिस्सों में बांटना, ग्रुप बाजी, दो हिस्सों में बांटना, separation into two opposite groups, ठीक है। अच्छा, नंबर एस्पायरेशंस मीन चाह, चाहत, आस, स्ट्रांगली डिजायर्स, ख्वाहिश जो होती है, आस होती है। इनविजन्स मतलब मुस्तकिल के लिए कोई इमेज बनाना, ख्याल बनाना, imagined as a future possibility.
सॉरी। नंबर इलेवन प्लूरलिस्टिक मतलब मुश्तरका, मुश्तरका जो होती है, मुश्तरका साथ रहना, मतलब मिल के जुल के रहना, मिलजुल के रहना, different groups of people living together in peace, मिलजुल के रहना, मुश्तरका सोसाइटी। डिस्क्रिमिनेशन फ़र्क, तफावत, डिफरेंस और different treatment for different people, ठीक है, तफावत करना, फ़र्क करना किसी में, मतलब ये किसी को सलूक, ये हिंदू है भाई इसको अलग तरीके से ट्रीट करो, ये मुसलमान है अलग तरीके से ट्रीट करो, इसको डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं। प्रिवेल्ड छा जाना, भाई छा गया, आ गया ते छा गया, ठीक है, इसका मतलब है वाइड स्प्रेड, कामयाबी हासिल करना है, छा जाना। इम्पार्शलिटी मीन गैर जानिबदाराना, किसी की फेवर नहीं करना, गैर जानिबदाराना, गैर जानिबदार, not favouring any one person, ठीक है। ट्रांसफॉर्म मीन तब्दील करना किसी और चीज़ में, चेंज इनटू समथिंग एल्स, ठीक है। अच्छा, इम्प्लीमेंटिंग मीन अमल दरामद में लाना, पुटिंग इनटू इफेक्ट, ठीक है। अच्छा, वर्सेटाइल मीन हर फन मौला, सेवनटीन वर्ड है, हर फन मौला, हर चीज़ उनको आती हो, ये भी काम करता हो, वो भी काम करता हो, capable of doing many things competently, competently. Accomplishment mean कारनामे सर अंजाम देना, जो काम आप कारनामे देते हैं ना, ये मैंने कारनामा किया है, ये मैंने काम किया है, उसको कहते हैं अकॉम्प्लिशमेंट्स। अचीवमेंट्स, हासिलात जो होती हैं। कल्मिनेटिंग मीन ऊंचाई वाली पोस्ट, मतलब ऊंचाई, मस्ती, मेन, ठीक है ना, मौज मस्ती जिसको बोलते हैं भाई। Resulting, sorry, resulting in achieving that what is wanted, sorry not culminate, हाँ जो चाहते हो आप वो अचीव कर सको, मतलब हासिल करना, उसको बोलते हैं। रिकॉल मतलब दोहराना, रिमेम्बराइज करना, याद करना, पास्ट की मेमोरीज को रिमेंबर। अच्छा, विक्टिमाइजेशन मीन मजलूम, जिस पे जुल्म होता है, अनफेयर सफरिंग मतलब मजलूम जो सफ़र मतलब बर्दाश्त करता है दुख। डिस्टिंक्शन मीन मुख्तलिफ, डिफरेंस। अच्छा, होमेज मीन, होमेज मतलब ट्रिब्यूट, खराज तहसीन, खराज तहसीन जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, टू पे रेवरेंस। अच्छा, क्वेस्ट मतलब तलाश, खोजना, ये देखें क्वेस्ट मीन सर्च, ठीक है। तो नंबर थर्ड एक्सरसाइज थी हमारी, वर्ड्स मीनिंग थी, ये वर्ड्स मीनिंग मैंने आप लोगों को सॉल्व करके बताई है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है नंबर फोर्थ एक्सरसाइज, ये वाली, this one fourth exercise, ये देखें, ये फोर्थ एक्सरसाइज है। तो फोर्थ एक्सरसाइज में ये कहना चाहता है कि आपके जो जो वर्ड्स हैं हमने पढ़े हैं, उन वर्ड्स में इन्होंने आप स्टूडेंट्स जो है आपके उनको चार ग्रुप बनाए, तो उन ग्रुपों में वर्ड डिस्ट्रीब्यूट करें। जैसे कि एक ग्रुप है उसमें छः स्टूडेंट हैं या तीन स्टूडेंट हैं, तो उनको ये वर्ड्स दें, इस नंबर वाले वर्ड्स दें, भाई आप इनके जुमले बनाएं और आप इनके जुमले दूसरे ग्रुप को ये वाले दें, तीसरे ग्रुप को ये वाले दें, चौथे ग्रुप को ये वाले दें, मतलब ग्रुप वाइज डिस्ट्रीब्यूट करें आप लोग वर्ड्स और उनके जुमले बनाने हैं। <clears throat> और उसके अलावा ये एक्सचेंज करने हैं एक दूसरों से, ये वर्ड्स सेंटेंस जो बनाए हैं आप लोगों ने, ये एक्सचेंज भाई शेयरिंग सिस्टम जो मैंने आप लोगों को बताया, एक बच्चे एक दूसरे से कॉपी शेयर करें, देखें, बैठें, ग्रुप बनाएं। अब कोरोना में ये ग्रुप कहाँ बनेगा अभी, ठीक है ना। ये बात याद रखिएगा कि मैं तो मजाक कर रहा हूँ, ये मुसलसल ये बुक चलेगी तो आगे वाली फ्यूचर की प्लानिंग है ये, ठीक है। तो ये अभी तो मुश्किल है ये ग्रुप बनाना, बाकी मैं आप लोगों को जुमले बना के दिखाता हूँ सारे, ये जितने भी हैं आप ग्रुप वाइज टीचर या स्टूडेंट्स खुद करें एक दूसरे को, ठीक है। ये देखें मैंने जुमले बनाए, <coughs> मैं जुमले में जो वर्ड है वो अंडरलाइन किया है मैंने रेड पेन से। ये word dynamic, steadfastness, guiding principle, ये 24 जुमले वर्ड्स हैं, मैं सारे सारों के मैंने जुमले बनाए हैं। मैं पढ़ता जाऊंगा, जुमले की मीनिंग नहीं करूंगा, आप लोग खुद समझ लीजिएगा प्लीज़, ठीक है। ये वाले, ठीक है, टाइम नहीं है, मैं सिर्फ पढ़ता, जुमले आप लोगों को बना दिए, आप लोग जुमले यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। मैं सिर्फ पढ़ता जाऊँगा, मीनिंग नहीं बताऊँगा, आप लोग खुद मीनिंग कुछ कुछ मीनिंग बता दूंगा, ठीक है। Quaid Azam was one of the dynamic personalities of South Asia, ये मैंने बुक में से लिया है। कायदे आज़म एशिया की मुतहरिक पर्सनालिटीज़ में से एक थे, ये मैंने एक पहला जुमला बुक में से लिया है, बाकी कोई बुक में से नहीं लिया है। Number second, the neem tree teaches us the lesson of steadfastness, नीम का दरख्त हमें मुस्तकिल मिजाजी का लेसन सिखाता है। ये रेड पेन से वर्ड है, ठीक है ना, जो मैंने यूज़ किए हैं। We should set out justice, honesty and faith as our guiding principles. हमें सेट आउट करने चाहिए इंसाफ, ईमानदारी और अकीदा अपने रहनुमाई वाले उसूल। P M L N candidates number five four, P M L N candidate experience unparalleled support in the election. Election जो हुई थी उसमें पी एम एल एन जो सपोर्ट हमारे हल्के का था, उन्होंने मतलब इतनी कामयाबी हासिल, सपोर्ट हासिल की जिसका कोई मिसाल नहीं मिलता। अच्छा, number this one, using strong colour sometimes cause under undesired reflection. हम सख्त कलर यूज़ करते हैं कभी कभार, मतलब हम चाहते भी नहीं है वो रिफ्लेक्शन देते हैं, ठीक है। Number six, there are there was acumen displayed by our head master. हमारी कोई एक पॉलिसी कोरोना में, मतलब कोरोना के दिनों में हमारे हेड मास्टर ने एक ज़हानत वाली फुर्तीलापन दिखाया था भाई, और डिस्प्ले ज़ाहिर किया था, ठीक है। <clears throat> अच्छा, उसके बाद है ये वन, सॉरी, उसके बाद कौन सा जुमला यूज़ कर रहे हैं, ये one, this one, the government should avoid to be proponent of the army. Government को नहीं चाहिए सपोर्ट करना आर्मी को, हर इदारा अलहदा है। गवर्नमेंट को जस्ट जजों, सुप्रीम मतलब सुप्रीम कोर्ट की जजों की भी, जुडिशरी की भी सपोर्ट नहीं करनी चाहिए, जुडिशरी को गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं करनी चाहिए, आर्मी को जुडिशरी की सपोर्ट नहीं, मतलब हर इदारा अलहदा है, ठीक है। <coughs> अच्छा, नंबर एट, सॉरी अगेन, Number this one, there is increasing polarization between blacks and whites in the US. US में black and white Donald Trump के बाद कालों में और गोरों में बहुत फ़र्क नज़र आ रहा है, ग्रुप पोलराइजेशन बन रही है। अच्छा, I had an aspiration, number nine, I had aspiration को जुमले में यूज़ कर रहा हूँ। I had an aspiration to become a doctor, मेरी ख्वाहिश थी कि मैं डॉक्टर बनता। Number ten, I could not get the success as it was envisioned, जैसे मैंने सक्सेस की मतलब माइंड में लाया था सक्सेस, सक्सेस को मैंने तसव्वुर किया था, वो मैंने सक्सेस हासिल नहीं कर पाया या नहीं कर सका। अच्छा, number eleven, our objective is a free open and pluralistic society. हमारा मकसद ये है कि हमें इस मुआशरा चाहिए वो आज़ाद हो और खुला हो और उसमें मुश्तरका मतलब मुश्तरका बंदे रहें, मतलब जो अमन के साथ रहें सब मिल के, ठीक है। Number eleven twelve, racial discrimination still exist in the society. मुआशरे में अभी भी रेसेस वाली डिस्क्रिमिनेशन मौजूद है। ये काला है, ये गोरा है, इसको ये मतलब का हाइट का छोटा है, ये हाइट का बड़ा है, इसको ये ट्रीट करो वो ट्रीट करो, ये मतलब अभी भी है। अ प्रोफाउंड साइलेंस, एक मुसलसल साइलेंस, एक मतलब अच्छी इज़्ज़त वाली साइलेंस जो थी, प्रिवेल्ड ओवर ऑल, हर जगह पे छा गई किसी एक मौके पे, ठीक है। Number fourteen, impartiality is essential to a जज, एक जज के लिए गैर जानिबदाराना ज़रूरी होता है। नंबर फोर फिफ्टीन देखें, द अल्केमिस्ट, जो अल्केमिस्ट का काम होता है, sought to transform lead into gold, वो लीड को गोल्ड में चेंज करता है अल्केमिस्ट। नंबर फिफ्टीन था। नंबर सिक्सटीन, अच्छा मैंने ट्रांसफॉर्म यूज़ किया है अल्केमिस्ट में, ये नंबर सिक्स फिफ्टीन में। नंबर सिक्सटीन जो है, there are no cost estimates for implementing the programme, programme को इम्प्लीमेंट अमल दरामद में लाने के लिए कोई कॉस्ट एस्टीमेट हमने नहीं किया, इम्प्लीमेंटिंग को मैंने जुमले में यूज़ किया है। Number seventeen, Aamir Khan is a versatile actor, Aamir Khan हर फन मौला अदाकार है, उसको हर अदाकारी आती है, वर्सेटाइल मीन हर फन मौला। Number eighteen, poetry is one of the accomplishments of Allama Iqbal. Allama Iqbal के बहुत सारे कारनामे थे, शायरी एक कारनामा था उनमें से, ठीक है, अकॉम्प्लिशमेंट मैंने यूज़ किया है। Number nineteen, the sun reach the culmination point at noon, जो सूरज है वो अपनी पीक तक पहुंचता है दोपहर को, मतलब कल्मिनेशन ऊंचाई तक जो मेन पॉइंट होती है। अच्छा, number twenty, this one, Wordsworth always recalled his past memories in free time. Wordsworth जब भी फ्री टाइम में बैठते थे वो माजी की मेमोरीज को रिकॉल करते थे। Number twenty, number twenty one, sorry, number twenty one, treating blacks brutally is a form of victimization. Victimization मैंने जुमला यूज़ किया है, मतलब कालों को जो बुरे तरीके से ट्रीट करना एक मजलूमियत की निशानी है, मजलूमियत की शेप है, उनको मतलब विक्टिमाइज़ करना, उनको मजलूम बनाने की शेप है। He has, number twenty two, he has great distinction of manner, उनको डिस्टिंक्शन मैंने यूज़ किया है, उनकी चाल चलन मतलब अलग तरीके की है, मुख्तलिफ है सबसे। अच्छा, नंबर ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी टू यूज़ किया। They pay homage to the genius of Shakespeare, उन्होंने शेक्सपियर की जहानत को खराज तहसीन पेश किया। अच्छा, नंबर लास्ट है nothing will be this one, number last twenty four, ठीक है, this one sorry. अच्छा, nothing will stay stop them in their quest for truth, उनको सच्चाई की तलाश है, कोई भी उनको रोक नहीं सकता। ये ट्वेंटी फोर सेंटेंसेस मैंने बनाए हैं, आप ये ट्वेंटी फोर सेंटेंसेस पढ़ लें और बच्चे आपस में ग्रुप कर लें इस नंबरिंग के मुताबिक। ये जो नंबरिंग दी गई है हर ग्रुप में ये नंबर डिस्ट्रीब्यूट किए जाए, ठीक है। ट्वेंटी फोर सेंटेंसेस मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं, आप लोग ये ट्वेंटी फोर सेंटेंसेस बना सकते हैं, ठीक है। आ जाए नंबर फोर एक्सरसाइज क्लियर हो गई। आ जाए नंबर फाइव एक्सरसाइज पे। ये स्टेटमेंट हैं, कुछ रॉन्ग नंबर फाइव स्टेटमेंट में कुछ सही स्टेटमेंट हैं, पाँच सिक्स छः स्टेटमेंट हैं, कुछ गलत स्टेटमेंट हैं। देखते हैं नंबर वन पे, Jinnah wanted Muslims to have more rights in Pakistan. Jinnah Pakistan में मुसलमानों के लिए ज़्यादा हुकूक चाहते थे, रॉन्ग स्टेटमेंट। वो सबको एक जैसा बनाना चाहते थे, ये देखिए फॉल्स स्टेटमेंट। अच्छा, number two, Zoya and Ambar offer to information find information about Allama Iqbal. Zoya and Ambar ने कहा कि हम अल्लामा इकबाल के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे, फॉल्स स्टेटमेंट। जोया एंड अंबर के, कोई किरदार ही नहीं था इसमें, कोई है ही नहीं किरदार, चार कैरेक्टर्स थे। अच्छा, नंबर थ्री है Quaid Azam first join the Congress and then the Muslim League, true statement. हाँ, कायद आज़म ने पहले कांग्रेस ज्वाइन की थी उन्नीस सौ छः में, फिर मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी उन्नीस सौ तेरह में, दोनों के मेंबर थे उन्नीस सौ बीस तक, ठीक है। अच्छा, both number four statement, both Quaid Azam and Allama Iqbal were barristers, दोनों कायद आज़म और अल्लामा इकबाल बैरिस्टर थे। हाँ, दोनों बैरिस्टर थे, ट्रू स्टेटमेंट। एक ने लिंकन इन से की थी, दूसरे ने लंदन से बैरिस्टर की डिग्री हासिल की थी अल्लामा इकबाल ने, ठीक है। अच्छा, ये number five, Allama Iqbal wrote two letters to Quaid Azam in nineteen thirty eight. Allama Iqbal ने दो खत लिखे थे कायद आज़म को उन्नीस सौ अड़तीस में। वाकई दो खत लिखे थे, लेकिन उन्नीस सौ अड़तीस को नहीं लिखे थे, वो नाइनटीन थर्टी सेवन को लिखे थे। अच्छा, ये स्टेटमेंट है भी नहीं इसमें, ऐसा कोई मतलब सेंटेंस खतों की बात है भी नहीं इस बुक में, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है। अच्छा, number six, in his letters he said that Muslims should demand a separate state. ये भी फॉल्स स्टेटमेंट, लेटर की बात ही नहीं है इस बुक में, तो कहाँ से ये हम ट्रू स्टेट करें, हमें पता कैसे चले बच्चों को? हमें तो ठीक है कोई पढ़ के पुरानी बुक में किसी को पता होगा, लेकिन नए बच्चों को कैसे पता चले खतों के बारे में, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। तो कुछ कुछ इनकी थोड़ी बहुत गलतियां इन्होंने पता नहीं पुराने बुक को देख के भी बनाई है वगैरह वगैरह। इनका सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड वालों का ये भी मुझे पता नहीं कैसे इन्होंने बनाई है, गलत बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए ये थोड़ा समझ में नहीं आ रहा मुझे। तो ये एक्सरसाइज नंबर फाइव भी हम लोगों ने सॉल्व करके दी आप लोगों को। दो चार स्टेटमेंट इनके फॉल्स हैं, दो करेक्ट हैं इनके, ठीक है ना। Four three and four true statement हैं, one two four four five six incorrect या फॉल्स स्टेटमेंट है। आ जाए नंबर सिक्स एक्सरसाइज पे, इसको इसका थोड़ा ख्याल रखिएगा सिक्स एक्सरसाइज का, ठीक है। ये दो पार्ट दिए गए हैं, मैं आप लोगों को ये नहीं पढ़ रहा हूँ, बस ऐसे ही समझा रहा हूँ, आप लोग खुद पढ़िएगा, मैं ऐसे ही समझा रहा हूँ, कोशिश समझने की कोशिश कीजिएगा। ये देखें टेबल ए दिया गया है, टेबल बी दिया गया है। टेबल ए की जो काउंटिंग की गई है या नंबरिंग की गई है वो वन टू मैथमेटिकल की गई है, three four five six seven. Table B की ए बी सी से की, अल्फ़ाबेट से की है, की गई है A B C D E F G, ठीक है। अच्छा, ये जो है टेबल ए वाले जो ये सेंटेंस है, इसका ये पहला हिस्सा है सेंटेंस का, दूसरा हिस्सा इस बी में होगा, लेकिन जंबल आर्डर में है, आगे पीछे है, सीरीज में नहीं है कि पहले का ए सही है, नहीं ऐसे नहीं है, जंबल आर्डर में है। तो इसका कौन सा जो, जो पहले का बाकी हिस्सा कौन सा है वो इस ब्लैंक इस आप आंसर में लिखना है इस तरह से। ए का अगर पहले का देखें फॉर एग्जांपल ए सही है तो यहाँ पे ए लिखना है, अगर एफ सही है तो यहाँ पे एफ लिखना है। ये तो फिल हो जाएगा भाई, पहले का ए सही है, दूसरे का एफ सही है, वो डी सही है, दूसरे का पहले का डी सही है, दूसरे का एफ सही है, तीसरे का ए सही है, ये तो हो जाएगा। ये कैसे फिल करना है, this one. अच्छा, ये फिल करना है कि ये स्टेटमेंट जो है, ये इनसे मिलती जुलती दूसरी स्टेटमेंट जो है ये किसने कही है स्टेटमेंट। अगर अल्लामा इकबाल ने कही है तो यहाँ पे आप लोग ए लिखेंगे, अगर कायदे आज़म ने कही है तो यहाँ पे आप क्यू लिखेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग माइंड में रखिएगा, आप लोग मुझे उम्मीद है कि ये समझ गए होंगे। इसके बावजूद भी मैंने पेंसिल से ये बनाई है कि भाई ये कायदे आज़म ने कही है, यहाँ ऊपर भी मैंने बनाई है ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए ये क्यू मतलब कायदे आज़म और ए ए अल्लामा इकबाल ने कौन कौन सी कही है। तो इसका मतलब ये है कि दो अल्लामा इकबाल ने स्टेटमेंट है इसकी और छः स्टेट पाँच स्टेटमेंट कायदे आज़म की है। उसके अलावा यहाँ पे मैंने वन टू थ्री लिखा है, भाई ए का थ्री सही है, बी का सेवन सही है, वगैरह वगैरह। यहाँ पे भी आपकी समझने की, ये देखो ना, आपको अगर नज़र आ रहे हैं तो ये देखें पेंसिल वाले, पेन वाले तो नज़र में आ जाएंगे, लेकिन पेंसिल वाले आप लोगों को नज़र में आ जाएंगे। तो अच्छा, इधर जल्दी जल्दी कर लें, जैसे कि आंसर इसके लिख लें आप लोग, बाद में मैं समझा रहा हूँ। पहले का डी सही है, दूसरे का एफ सही है, तीसरे का ए सही है, चौथे का ई सही है, पाँचवें का सी सही है, छठे का जी सही है, सिक्स का बी सही है। ये तो पहले उतार दें आप लोग, ठीक है। पहले का स्टेटमेंट डी से मिलता है दूसरे वाले से, दूसरे का F A C A C, ये उतार लें, ठीक है। अच्छा, जो स्टेटमेंट यहाँ पे है, ए वाला स्टेटमेंट किसने कहा है कि अल्लामा इकबाल ने, बी वाला किसने कहा है कायदे आज़म ने, सी वाला स्टेटमेंट कायदे आज़म ने, डी वाला कायदे आज़म ने, ई वाला अल्लामा इकबाल ने, एफ वाला कायदे आज़म ने, जी वाला भी कायदे आज़म ने, ठीक है। अब आए स्टेटमेंट को मिलाता हूँ मैं आप लोगों को, मिला के दिखाता हूँ। ये ऐसे, ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया, अब मैं दोबारा नहीं बताऊँगा, ये देख लें आप लोग, ठीक है। ए का ए अल्लामा इकबाल लिखें, ए लिखें, बी का क्यू लिखें, सी का क्यू लिखें, थ्री का क्यू लिखें, डी का ई का ए लिखें, एफ का क्यू लिखें, जी का भी क्यू लिखें, ये लिख लें आप लोग। अब ये खुद लिखिएगा, बाकी मैं ये समझा रहा हूँ। अच्छा, you are free, you are free to go to your temples, ये कायदे आज़म कह रहा है नंबर वन वाला, आप आज़ाद हो टेम्पल्स को जाने के लिए। किससे मिल रहा है? देखो, you are free to go to your temple, you are free to go to your mosque और to any other place or the worships in the statement. अगस्त ग्यारह उन्नीस सौ सैंतालीस को अल्लामा कायदे आज़म ने ये तकरीर की थी जिसमें ये कहे थे पहले अल्फाज, और पहले का किससे मिलाया था हम लोगों ने? ये मिलाया था डी से। पहले का किससे मिलाया था? डी से मिलाया था, ये देखो डी, ठीक है। अच्छा दूसरा, to me he was a friend, guide and philosopher, दूसरे का किससे मिला है? एफ से मिलाया है। ये कायदे आज़म के, कायदे आज़म ने कहे हैं अल्लामा इकबाल के बारे में कह रहा है कि मेरे लिए वो एक दोस्त था वगैरह था, ये एफ से मिलाया है, सॉरी ये वाला मेरे लिए दोस्त था, मेरा रहनुमा था, और मुश्किल वक्त में जब मुश्किल वक्त आया तो वो एक चट्टान की तरह पे खड़ा रहा था मुस्लिम लीग के। देखिए, to me he was a friend, guide and philosopher, अब and during the darkest moments through which the Muslim League had to go he stood like rock, ये कायदे आज़म ने कहे थे, ठीक है। मेरे लिए वो मेरा रहनुमा था, जब मुश्किल वक्त आया तो वो एक मुस्लिम लीग के लिए चट्टान की तरह खड़ा रहा था। अच्छा number three, the Muslim demands to create a Muslim India within India is, ये ए सही है इसका, नंबर थ्री का ए सही है। ये अल्लामा इकबाल ने कहा था इलाहाबाद एड्रेस में, is no way without justice, कि भाई मुसलमानों की जो डिमांड है कि इंडिया में एक मुसलमानों की अलहदा रियासत हो, इसमें मैं इंसाफ, ये इंसाफ वाली बात है, इसमें कोई ये बात नहीं है कि ये नाइंसाफ़ी की बात है, ठीक है। नंबर थ्री का ए से मिला है। अच्छा नंबर फोर देखिए, a difficult moments in their history it is Islam that saved Muslims but not the Muslims that saved, ये ई का है। नंबर फोर का जो मिला है ये ई से मिला है, ये वन। मुश्किल वक्त में, जब मुश्किल वक्त मुसलमानों को जब जब आया तो इस्लाम ने मुसलमानों को बचाया है, मुसलमान ने उन्हें कभी भी इस्लाम को नहीं बचाया। जंग उहद की बात देखें, जंग उहद मुसलमानों की गलती थी लेकिन इस्लाम ने बचा दिया। लेकिन एक वाहिद इमाम हुसैन थे जो मुश्किल वक्त आया इस्लाम पे तो उन्होंने इस्लाम को बचाया। ये वाहिद इमाम हुसैन करबला में, ठीक है। यज़ीद एक ज़ानी थे, मतलब यज़ीद इस्लाम कबूल नहीं किया था, ये मैं एक ऐसे एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अच्छा नंबर फाइव, ये वाला my guiding principle will be, ये कायदे आज़म ने कहा था, ये सी वाला सही है। कायदे आज़म ने कहा था कि मेरा रहनुमाई वाला उसूल क्या होगा, सी सही है। My guiding principle will be justice and complete impartiality, इंसाफ होगा, मेरा रहनुमाई के उसूल जो होंगे वो इंसाफ और मुकम्मल गैर जानिबदाराना।
ठीक है। अच्छा नंबर सिक्स देखें, I am sure, ये वाला, I am sure that you will support you with your support and cooperation I can, ये जी सही है इसका, लुक फॉरवर्ड। मुझे यकीन है, कायद आज़म कह रहा है ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी, नया मुल्क बनेगा उसके लिए भाई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशन जो बनेगा वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएगी, आइन के मुताबिक बिना मुल्क कैसे चलेगा। तो सिक्स वाला जो है इसका सही है, I am I am sure that with your support and जी सही है। आपकी सपोर्ट की, लोगों को कह रहे हैं कि आपकी सपोर्ट की वजह से मैं पाकिस्तान को एक अजीम कौम बनाऊंगा, ठीक है। ये देखें जी, to Pakistan becoming one of the greatest nations of the world, ये कायदे आज़म ने कहा था। अच्छा नंबर लास्ट देखें, this one seven one, ठीक है। We are all citizens, number B सही है, हम सारे सिटीजन्स हैं एंड इक्वल सिटीजन्स, ये सेवन का लास्ट का बी सही है, हम सारे सिटीजन्स हैं and equal citizens of the one state, एक रियासत के सिटीजन्स हैं, ठीक है मैडम। ये आप लोगों को एक्सरसाइज नंबर सिक्स थी, मैंने आप लोगों को दोनों करके दिखाई हैं। यहाँ पे भी ये बुक वाली एक्सरसाइज है, आप लोग बुक में कीजिएगा, मैंने यहाँ पे भी की है, ठीक है। तो आप लोग ये कायदे आज़म अल्लामा इकबाल के मैंने बताए भी हैं कि कायदे आज़म के कौन से हैं, अल्लामा इकबाल के कौन से और कब कहे थे। अच्छा नंबर सेवन की एक्सरसाइज जो है, ये वाली एक्सरसाइज, ये सिक्स वाली एक्सरसाइज के जो दोनों मतलब स्टेटमेंट हैं, ये बताएं कि कब कहे गए थे, इसको देख के बताएं, इसको this one, इसको देख के बताएं, पहले वाले टेबल को देख के बताएं आप लोगों को, ठीक है। ये देखें, go back to exercise six and find out when and where these words spoken after this written, write seven complete sentence in your notebook like this. आप नोटबुक में लिखें, इस वन को फॉलो करें, इस वालों को, इनसे बाकी ये मिलाएं और इनको फॉलो करते जाएं। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां। ये पहला किसने कहा था और कब कहा था, दूसरा किसने कहा था, कब कहा था, तीसरा किसने कहा था, लेकिन इनको मिलाना फिर पता चलेगा आप लोगों को, ठीक है। ये देखो एक एग्जाम्पल के तौर पे किया गया है। <coughs> नंबर फिर फर्स्ट जो है, you are free, you are free to go to your temples, ये किसने कहा था? ऑन अगस्त, ये देखें ना, ये मिस है, इलेवन अगस्त इन्होंने मिस किया है। ये कुछ गलतियां बुक की मैं बता रहा हूँ कि गलतियां बुक ने की है, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। ये मिस किया है इन्होंने। अच्छा ये अगस्त 1947 the constituent assembly, ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इन्होंने कॉन्स्टिट्यूट असेंबली लिखा है, जो पहला है। Of Pakistan the Quaid Azam said these words, ये कायदे आज़म ने वर्ड्स कहे थे अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस सैंतालीस में, इलेवन अगस्त, जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी, ये प्रेसिडेंट बने थे। बाकी इन सब के ये वाले जो है मैंने बनाए हैं, मैं दोबारा इनको नहीं दिखाऊंगा आप लोगों को, वो मैंने आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये वन।
To me he was a friend and वगैरह वगैरह जो जंबल आर्डर मिक्स किए, ये भी कायद आज़म। Quaid Azam said said these words in praise of Allama Iqbal role on his death. अच्छा, ये जो मैंने मिलाए हैं, ये पहला जंबल आर्डर का किया है, ये पहला सेंटेंस स्टेटमेंट है, ये दूसरी बी वाली स्टेटमेंट है, इसको मिलाया है मैंने। आप लोग देख लीजिएगा, टू का एफ सही है, ये मैंने ये भी किया है, वन का डी सही है। ये कायद आज़म के वर्ड्स हैं और अल्लामा इकबाल का इंतकाल हो गया था, उस मौके पे उन्होंने कायद आज़म ने कहे थे नंबर दो वाले, ये वाले। अच्छा, नंबर थ्री पे देखें, आ जाएं। The Muslims demand dash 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 without justice, ये तीसरा ए वाला जो है, ये अल्लामा इकबाल के वर्ड्स हैं। Allama Iqbal said these words in Allahabad address in 1930। Allama Iqbal ने ये वर्ड्स कहे थे इलाहाबाद में 1930 में। नंबर फोर है डिफ़िकल्ट मूवमेंट्स, नंबर फोर का जो है सर्व्ड इस्लाम, ये फोर का ई जो है वो आप लोग मिला लीजिएगा। ये Allama Iqbal said these words in order to suggest the Muslims to be true to their faith in Allahabad address in 1930। ये भी इलाहाबाद एड्रेस में अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों को सजेस्ट किया था कि अपने अकीदे के साथ सच्चे रहो, सच्चे रहोगे तो आप लोग कामयाब रहेंगे। अच्छा, number five, my guiding principles complete impartiality, ये फाइव का सी, ये कायद आज़म के वर्ड्स हैं। The Quaid said these words on eleventh August 1947 in order to solidify the unity among all the citizens of Pakistan. वो सब पाकिस्तानियों को चाहते थे कि आप इम्पार्शल रहें, गैर जानिबदार रहें, ताकि आप लोगों में मजबूती हो, मतलब एक यकजा यकजहती हो आप लोगों में, बड़े हो। ऐसे आप फेवर करेंगे एक दूसरों की तो यकजहती नहीं बनेगी, आप बंट जाओगे एक दूसरों के लिए। ये फाइव का सी जो है ये कायद आज़म ने कहे हैं। नंबर सिक्स जो है I am sure, उसका टेबल नंबर बी पे ये लास्ट वाले वर्ड में लिखे हैं। सिक्स का जी मिलाएं। On eleventh August 1947 Quaid Azam said these words to the nation. कौम को ये कह रहे थे कि मुझे आपकी सपोर्ट के साथ मैं पाकिस्तान को अजीम कौम बनाऊंगा। अच्छा, number seven, we are all citizen and equal citizen of one state. Number seven, सात का बी जो है ये भी इलेवन अगस्त 1947 में कायद आज़म ने कहे थे ये words first constitution assembly of Pakistan में, और कौम को खिताब कर रहे थे, वो कौम से मुखातिब हैं, आवाम से मुखातिब हैं, ठीक है। तो ये नंबर सेवन मैंने आप लोगों को करके बताई है एक्सरसाइज। अच्छा, आ जाते हैं नंबर लास्ट एक्सरसाइज जो है एट एक्सरसाइज हमारी। अच्छा, नंबर नाइन एक्सरसाइज भी है, ये मैं बाद में बता रहा हूँ आप लोगों को जब करूँगा तो। ये लास्ट एक्स एट एक्सरसाइज है, सॉरी सेकंड लास्ट इसको बोलते हैं। अच्छा, वर्क इन पेयर्स, पेयर्स में काम करो भाई। ये जितने भी स्टेटमेंट, ये जितने भी बताए गए हैं इनकी रीजंस बताओ कि क्यों दिए गए हैं। देखें ये पहला वाला जो है ये बताया है इन्होंने एग्जाम्पल के तौर पे, देखिएगा। Jinnah's achievement is unparalleled in recent history. क्यों? जिन्ना की जो अचीवमेंट है उसमें दुनिया में कोई उसका मिसाल नहीं मिल रहा। देखें यहाँ पे बताया है इन्होंने, because ये वाला यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, अंडरलाइन जो है, because unlike most other leaders who only feed their countries from foreign rule, ये बुक में से लिया गया है <coughs> ठीक है ना स्टेटमेंट, क्योंकि बाकी जितने भी लीडर्स हैं वो आज़ादी हासिल करते थे, जो बैरून मुल्क के आज़ादी हासिल करते थे पहले वाले हुक्मरानों को ख़त्म करके।
मुल्क उनका था लेकिन पहले वाले हुक्मरान ख़त्म करके आज़ादी हासिल करते थे। He not only got freedom but also managed to create a new state for the Muslims. उन्होंने ना सिर्फ आज़ादी ली लेकिन नया मुल्क बनाया जिसका कोई वजूद ही नहीं था, वो वजूद में लेकर आया, इसलिए उनकी पैरेलल है पाकिस्तान दुनिया में। अच्छा, नंबर दो, दो है Quaid Azam was great respected by the people of the all faiths. इसका मैंने ये जो है सबके मैंने स्टेटमेंट आप लोगों को उधर दिए हैं, मैं आप लोगों को ये मैंने लिखे हैं सब, मैं सारे पढ़ के बताऊंगा, प्लीज़ मैं दोबारा ये नहीं दिखाऊंगा, आप लोगों को देख लें। ये सारे स्टेटमेंट लिखे गए हैं, मैंने कॉपी में लिखे हैं, मैंने पढ़ के बताए हैं, पढ़ के बताऊंगा, मैंने उनके रीज़न दिए हैं कि क्यों है स्टेटमेंट ये सारे। कुछ बुक में से लिए हैं, कुछ मैंने अपने बनाए हैं, सारे बुक में से एक एज it is नहीं लिए हैं, लेकिन अपने मतलब अपने ने अपने नहीं आइडियाज़ दिए हैं, बुक में से ही आइडियाज़ दिए हैं, बुक में मौजूद हैं, लेकिन वर्डिंग अपनी है मेरी, ठीक है। कुछ ये मैंने स्टेटमेंट दिए हैं। पहला स्टेटमेंट तो आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पे मौजूद है। आते हैं दूसरे स्टेटमेंट की तरफ। अच्छा, ये जो रेड से अंडरलाइन किए हैं, रेड से, ये मैंने स्टेटमेंट रीज़न दिए हैं कि क्यों, ठीक है ना, वाई। बाकी जो ब्लैक ब्लू से लिखे हुए हैं ये ऑलरेडी मौजूद है स्टेटमेंट, जो ये वाले स्टेटमेंट जो मौजूद हैं, this one statement ये मैंने ब्लू से लिखे हैं, बाकी रेड वाले मेरे अपने हैं, मैं पढ़ता हुआ जा रहा हूँ, सब एक को समझाता हुआ जा रहा हूँ, ठीक है, सुनिएगा सही तरीके से। Number two, the Quaid was greatly respected by the all by the people of all faiths. Quaid Azam की बड़ी इज्जत की जाती थी हर तबके के, हर फ़िरके के, हर मतलब अकीदे के लोगों में। क्यों? Because of his tolerance and acceptance of all faiths, क्योंकि वो हर अकीदे को टॉलरेट करते थे और उनके कबूल अकीदे को कबूल करते थे, इसलिए बर्दाश्त होती थी हर अकीदे के मुताबिक के मतलब अपनी बीवी जो थी उनकी वो आखिर तक क्रिश्चियन रही, उनकी बेटी क्रिश्चियन रही, लेकिन उनको उन्होंने कहा नहीं कि भाई तलाक हो गई, वो अलहदा है, दीना वगैरह जो भी, लेकिन उनको कहा नहीं कि आप मुसलमान बन जाओ, ये हर किसी किसी अकीदे की इज़्ज़त करते थे, इसलिए सब लोग उनसे मोहब्बत करते थे, सब लोग उनसे उनको इज़्ज़त देते थे। <coughs> अच्छा, number three, Quaid Azam left the Indian National Congress. Quaid Azam ने इंडियन नेशनल कांग्रेस छोड़ दी, क्यों? ये स्टेटमेंट है, बाकी रीज़न अपना देना है। Because he very soon sensed that Indian National Congress, क्योंकि उन्होंने जल्दी में महसूस कर लिया था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है, this one was leading the Hindus of the subcontinent towards Hindu Muslim polarization. वो हिंदू को लीड कर रही, हिंदुओं को, और ये हिंदू मुस्लिम में तफर तफ तफरका वारी या मतलब ग्रुप बाजी ग्रुप बाजी ये फैला देगा, हिंदू मुसलमानों को विक्टिमाइज करेगा ये। अच्छा, number four, this one, despite strong opposition by the British and the Hindus, सख्त मुखालफत हिंदूज़ और अंग्रेज़ों की मुखालफत के बावजूद भी Quaid Azam succeeded in creating Pakistan. Quaid Azam ने पाकिस्तान को हासिल कर लिया, कामयाब हो गए। क्यों भाई, कैसे कामयाब हो गए? Because, क्योंकि ये मैंने अपना रीज़न दिया है because से, because he very intelligently pleaded the case of a separate Homeland for the Muslims of the subcontinent, क्योंकि वो बड़े ज़हानत वाले तरीके से पाकिस्तान का जो अलहदा वतन, मुसलमानों के लिए अलहदा वतन का केस जो था वो लड़े कानूनी तौर पर, प्लीडेड मीन कानूनी तौर पर लड़े। ठीक है, नंबर फोर का ये मैंने रीज़न दिया है, आप लोग देख लीजिएगा, सॉरी। अच्छा, नंबर फाइव रीज़न मैंने दिया है जो Allama Iqbal could point out some of the defects in the philosophical system of the West. Allama Iqbal could मतलब कर सकते थे कुछ डिफेक्ट्स जो वेस्टर्न फिलासॉफी में, मशरकी फ़िलासॉफी में, मगरबी फ़िलासॉफी में, सॉरी, अच्छा मशरक में जो सूरज निकलता है, ठीक है ना, मतलब वेस्टर्न फ़िलासॉफी में से जो जो कुछ थे फ़िलासॉफी में कुछ नुक्ते मतलब गलतियाँ थी उन वो कर सकते थे अल्लामा इकबाल। हालांकि ये स्टेटमेंट बुक में से नहीं है, पुरानी बुक में से है, फिर भी उन्होंने लोगों ने दे दी है नए सिंध टेक्स्ट बुक वालों ने, मैंने तो बनाई है, देख ले। Because he was well versed both in Western, Eastern and Western philosophies, क्योंकि वो बड़े ज़हीन अकारब अकाबर थे दोनों फ़िलासॉफीज़ में। ये स्टेटमेंट मौजूद नहीं है बुक में, पुरानी बुक में से उन्होंने उठाई है। बनाने वालों को पता नहीं क्या सूझ रही थी, पुरानी बुक भी सामने पड़ी थी, पता नहीं क्या पड़ी थी। तो फिर कसूर बच्चों का कहलाते हैं कि बच्चों का कसूर है। <coughs> या फिर आप लोग पूछोगे ना, कहेंगे ये तो हमने कंफ्यूज करने के लिए दी थी बच्चों को, ये तो करनी ही नहीं थी, ये रीजंस देंगे। ऐसा थोड़ी होता है भाई। आप लोग पेप नई बुक बना रहे हो तरीके से। अच्छा ठीक है, छोड़ें उनको। नंबर सिक्स जो है, Doctor Iqbal did not seek re election to the Punjab Legislative Council. Doctor Iqbal ने पंजाब लेजिस्लेटिव काउंसिल में दोबारा चुनाव के लिए हिस्सा नहीं लिया था। क्यों? Because he deeply involve with the Muslim League activities, क्योंकि वो मुस्लिम लीग एक्टिविटीज़ में गहरी तरीके से इन्वॉल्व हो गए थे। नंबर सिक्स का ये है। Number seven, one of the Iqbal biggest political contribution, sorry contribution is his Allahabad Address. Allama Iqbal के बहुत सारे अचीवमेंट से हासिल थे, लेकिन इलाहाबाद एड्रेस है वो एक अजीम कारनामा है इसका। क्यों? Because on this historic occasion, क्योंकि इस तारीखी मौके पे 1930 में he made a definite demand for a separate Muslim state in South Asia. उन्होंने मुसलमानों के लिए अलहदा वतन की डिमांड की थी पहली मरतबा साउथ एशिया के मुसलमान। Number eight, Allama Iqbal wanted the Muslims to put their faith in Islam. Allama Iqbal चाहते थे कि मुसलमान अपने अकीदे से में पक्का पुख्ता यकीन रखें। ये मैंने खुद किया है। Because in such way the Muslims would become strong in, इस तरीके से मुसलमान स्ट्रांग बनेंगे and united and save themselves from complete destruction, और मुकम्मल तबाही से खुद को बचा सकते हैं। ठीक है, तो ये एक एक्सरसाइज थी जो मैंने सॉल्व करके बताई है। This one, ये एक एक्सरसाइज थी, ये मैंने सॉल्व करके बताई है आप लोगों को, आप लोग देख सकते हैं एक मरतबा दोबारा। ठीक है, आप लोग कुछ कहते हैं कि स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट थ्री ये देखिए मैं स्क्रीनशॉट ले रहा हूँ इसका, ये देखिए ये स्क्रीनशॉट हो गया। तो आप तीन उंगलियों से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, जब चले तो आप लोग स्क्रीनशॉट पता नहीं कैसे नहीं यहाँ पे लिया जा रहा है। कुछ स्टूडेंट्स व्यूअर्स कह रहे हैं कि सर स्क्रीनशॉट नहीं ले पा रहे हैं। अच्छा, ये नंबर नाइन एक्सरसाइज जो है ये मैं इसके जब एम सी क्यूज़ बनाऊंगा और शॉर्ट नोट लिखूंगा, ये क्वेश्चन वाली एक्सरसाइज में इसके क्वेश्चन बनेंगे, अल्लामा इकबाल के और कायद आज़म के क्वेश्चन बनेंगे। अल्लामा इकबाल है वो कायद आज़म है, इनके क्वेश्चंस बनेंगे। ये number nine exercise question answers वाली एक्सरसाइज है, मैं लास्ट में आप लोगों को सॉल्व करके बताऊंगा। तो हमने ये सा, सारी एक्सरसाइज सॉल्व की हैं, वन से लेकर ये वाली वन से वन टू थ्री एंड ये मैंने मैंने करके बताई थी फोर, ये फोर फाइव बुकिश एक्सरसाइज है। अच्छा, ये सिक्स वाली एक्सरसाइज बुक की है। अच्छा, सेवन वाली एक्सरसाइज मैंने सॉल्व करके बताई है, नोट कॉपी वाली है। अच्छा, ये एट वाली एक्सरसाइज, नाइन वाली एक्सरसाइज रहती है हमारी, वो मैं बाद में करके बताऊंगा। अगर आप लोगों को ये एक्सरसाइज सही लगी हो, अच्छी लगी हो, तो मेरा सब्सक्राइब चैनल करें, क्योंकि वो मेरा रिवॉर्ड बनता है, और मेरी वीडियोस को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल कमेंट्स लाजमी दिया करें और ये वीडियो शेयर करा किया करें अपने दोस्तों में। Thanks a lot.